हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका वेलकम करती हूँ आप सबका मेरे चैनल माइंड्स मैजिक पे। आज हम बात करने वाले हैं कि आ, किस तरह हमारा मूड हमारी destiny को क्रिएट करता है। जी हाँ, हमारा मूड हमारे भाग्य का निर्माण करता है। तो पहले तो मैं आपको बताने वाली हूँ दो रूट कॉजेज जिसके कारण हमारा मूड बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है, और उसके बाद मैं आपको बताने वाली हूँ कि इन रूट कॉजेज के कारण हमें अपनी life में क्या-क्या बियर करना पड़ता है, हमारी हमें क्या कॉस्ट पे करनी पड़ती है। तो चलिए पहले हम बात करते हैं कॉजेज़ के बारे में। तो हमारे मूड फ्लक्चुएशंस के ऐसे तो बहुत सारे कॉजेज़ होते हैं, बट जो दो मेन कॉजेज़ हैं वो पहला कॉज है हमारे एक्सपेक्टेशंस। जी हाँ, हमारे एक्सपेक्टेशंस जो हम उन लोगों से करते हैं जो हमारे बहुत क्लोज होते हैं, हमारे क्लोज रिलेटिव्स, हमारे क्लोज फ्रेंड्स या जिन लोगों के साथ हम डेली बेसिस पे रहते हैं, हमारे फैमिली मेम्बर्स। जब इन ये इन लोगों में से कोई भी हमें जिस लेवल का प्यार हमें चाहिए वो नहीं करते, हमें या हमें किसी तरह से रिस्पेक्ट नहीं करते या हमें समझते नहीं हैं या ऐसा कुछ भी होता है, तो हमारा मूड फ्लक्चुएट करता है। दूसरी चीज़ जो हमारी मूड फ्लक्चुएशंस का मेन कारण होती है, हमारी प्लानिंग। हम अपने life को जिस तरह से प्लान करते हैं, अगर हमारी life हमारी प्लानिंग के अकॉर्डिंग नहीं चलती है, हमारी प्लानिंग अगर हमारी रियलिटी में कन्वर्ट नहीं होती है, तो हमारा मूड फ्लक्चुएट करता है। तो ये तो थे दो मेन रीजंस जिसके कारण हमारा मूड फ्लक्चुएट करता है। तो अब और दूस अब हम बात करने वाले हैं उन रीजंस के बारे में, उन कॉस्ट के बारे में जो हम बियर करते हैं इस मूड फ्लक्चुएशन के कारण। तो चलिए सबसे पहला कॉस्ट, हम अपने सर से लेके हमें हमारे नीचे वाले बॉडी पार्ट तक आएंगे और हम मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम क्या-क्या कॉस्ट पे करते हैं। सबसे पहली बात, जब हमारा मूड बहुत ख़राब होता है, चाहे हमने कितने भी मेकअप कर ली हो, कितनी भी कितना भी फेशियल करा लिया हो, बट हमारा मूड उतरा हुआ ही रहता है। जब हमारा मूड ख़राब होता है, या हमने देखा होगा जब किसी का मूड ख़राब होता है तो लोग बोलते हैं कि क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है क्या, इतना मुंह क्यों उतरा हुआ है तुम्हारा। This is a sophisticated way of asking why your mood is not good. Yes, आपका मूड क्यों खराब है, आपका चेहरा बहुत डल लग रहा है। तो सबसे पहला इफेक्ट, सबसे पहला कॉस्ट जो हम पे करते हैं हमारे लुक्स के ऊपर, हमारा फेस बहुत डल लगने लग जाता है, हमारा फेस, हमारे फेस की ग्लो चली जाने लगती है। दूसरी चीज़ जो हम, दूसरा प्राइस जो हम पे करते हैं वो होता है कि जब हम बहुत ज़्यादा टाइम तक, आपने देखा होगा कोई इंसान डिप्रेशन में है या पेन में है, डिप्रेस्ड है, किसी चीज़ को लेके बहुत दुखी है, तो उस इंसान के आईज के नीचे डार्क सर्कल्स हो जाती है। जी हाँ, हमारे पेन, हमारे डिप्रेशन, हमारी negative vibrations के कारण हमारे आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स हो जाती है और जो हमारे लुक को बहुत गंदा कर देता है। तीसरा प्राइस, आपने देखा होगा कि जब हम गुस्से में रहते हैं तो हमें अच्छा से अच्छा खाना भी अच्छा नहीं लगता है। लाइक कोई हमारी फेवरेट डिश भी लाके दे देना तो हमको उस टाइम अच्छा नहीं लगता है, नहीं हमको नहीं खाना, तो हमारे टेस्ट बड्स खराब हो जाते हैं जब हमारा मूड खराब होता है। तो चौथी चीज़, जब हमारा मूड खराब होता है ना, तो हमारे ब्रेन में एक केमिकल सेक्रेशन होता है जिसके कारण ना हमारी याददाश्त कमज़ोर होने लगती है। किसी भी इंसान जो कोई गुस्से में है, अगर उसको हम जाके पूछते हैं कि भैया ये बता दो ये चीज़ कहाँ पे है, तो वो इंसान यही बोलेगा मुझे नहीं पता, अभी अभी मुझे नहीं पता। क्योंकि गुस्से में ना जो केमिकल सिक्रेशन होता है उसके कारण हमारी मेमोरी पावर वीक हो जाती है। इसी तरह जब हम, आपने ये नोटिस किया होगा कि जब आपने या तो बहुत ज़्यादा गुस्सा किया है किसी पे, या बहुत ज़्यादा रो रहे हो या दुखी हो, उसके कारण आपकी बॉडी में वीकनेस फील होती है आपको। तो यही कॉस्ट हम पे करते हैं हमारे मूड स्विंग्स के कारण, हमारे मूड ख़राब होने के कारण। तो ये तो बात हुई कि मूड क्यों ख़राब होता है और मूड ख़राब होने के कारण हमारे, हमें क्या कॉस्ट पे करना पड़ता है। तो इससे आप सोच रहे होंगे कि हमारा भाग्य कैसे निर्माण होता है। जब हमारा मूड ख़राब होता है तो हम नेगेटिव वाइब्रेशंस को रिलीज़ करते हैं, हम हम नेगेटिव तरंगों को रिलीज़ करते हैं। जो तरंगे हमारे life में, हमारी destiny में जो चीज़ें, अच्छी चीज़ें लिखी होती है ना, उनको हमारी life में आने से ब्लॉक करता है। जिस तरह सोचिए, अगर आपके घर का गेट बंद है और आपने कोई ऑर्डर किया है अमेज़न से, कोई सामान मंगवाया है जो आपको बहुत पसंद है, लेकिन अगर आपने अपने घर का गेट ही नहीं खोला तो क्या वो इंसान आपको सामान डिलीवर कर पाएगा? नहीं ना। इसी तरह जब हम नेगेटिव एनर्जी में रहते हैं तो हम अपने चारों तरफ एक नेगेटिव ऑरा का लॉ क्रिएट करते हैं, जिसके कारण हमारी life की पॉजिटिव चीज़ें, अच्छी से अच्छी चीज़ें जो हम अपने life में ला सकते हैं, वो भी हमारी life में नहीं आ पाती है। तो हम ऐसा क्या करें जिसके कारण हमारा मूड अच्छा रहने लग जाए, या हम उन छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर कर पाए जिसके कारण हमारा मूड ख़राब होता है। तो इस दुनिया में बहुत सारे ग्रंथ हैं, बट मैं दो मेन ग्रंथों की बात करती हूँ। सबसे पहला ग्रंथ भगवत गीता, जिसमें लिखा गया है कि इस संसार में जो भी हो रहा है, जो भी हम हमारा पा, हमारे पास में हुआ है वो भी ईश्वर की मर्जी से हुआ है, जो हो रहा है वो भी भगवान की मर्जी से हो रहा है, और जो होने वाला है वो भी भगवान की मर्जी से होने वाला है। तो अगर हमारी प्लानिंग खराब होती है तो क्यों न, तो हमें यही तो सोचना चाहिए ना कि वो भगवान की प्लानिंग के अकॉर्डिंग हो रही है, और भगवान तो हम देख चुके हैं हमसे बेस्ट प्लानर है। लाइक हम किसी चीज़ में कोई मिस्टेक कर सकते हैं बट भगवान नहीं कर सकते। हम कुछ चीज़ें हमारी life में इतनी मैजिकल वे में आ जाती है जो हम सोच भी नहीं पाते, तो वो कौन प्लान करता है? वो भगवान ही तो प्लान करता है ना। कभी-कभी ऐसा होता है हम कहीं बाहर जा रहे होते हैं और जैसे ऐसा हमने देखा है बहुत बार कि आ, हम किसी बस का टिकट कटा रहे हैं और उस बस का एक्सीडेंट हो गया हो, ऐसा हम देखते हैं बहुत मूवीज में भी कि हाँ अच्छा हुआ नहीं गए, भगवान ने अच्छा किया। तो भगवान अगर कुछ प्लान कर रहा है तो अच्छा ही कर रहा है ना आपके लिए। अगर किसी रास्ते पे आपको जाने से रोक रहा है तो हो सकता है उसमें आपका कुछ बेनिफिट ही हो। दूसरी चीज़, भगवान ने ये कहा है कि इस दुनिया में जो भी हो रहा है उसके पीछे कुछ मंगल है। मंगल मीन्स बहुत कुछ अच्छा। तो अगर कुछ अच्छा हो रहा है तो हमें क्यों डिसाइड करना है हमारे अकॉर्डिंग कि यार ये अच्छा है या ये बुरा। कुछ जो अच्छा हो रहा है होने देते हैं उसको, उसके कारण हमें क्यों तकलीफ, हम खुद को क्यों तकलीफ पहुंचाए, हमारे मूड्स को क्यों खराब करें, ताकि हमें बेस्ट चीजें नहीं मिल पाए दुनिया की। तो ये तो थी यहाँ तक की बातें। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि शेक्सपियर ने कहा है कि इस दुनिया, ये दुनिया एक रंगमंच है। जी हाँ, और हम इस दुनिया में अपने रोल्स परफॉर्म कर रहे हैं। एक ड्रामा की तरह हम सब रोल्स परफॉर्म कर रहे हैं इस दुनिया में। अगर किसी इंसान की बातें या किसी इंसान की कुछ चीज़ें आपको बुरी लगती है, उनका कोई बिहेवियर या आपके तरफ कुछ चीज़ आपको बुरा लगता है, ख़राब लगता है, तो यही मानिए कि वो इंसान अपने रोल को परफॉर्म कर रहा है इस वर्ल्ड में, और आपको अपना रोल परफॉर्म करना है और आपको बेस्ट रोल प्लेयर बनना है, यानी कि अपने अकॉर्डिंग आपको बेस्ट रोल प्ले करना है। आप अगर किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ के दूसरे इंसान के कारण अगर अपने मूड को ख़राब करते हैं, तो आप उसकी लाइफ में कुछ ख़राब नहीं करते हैं। उसने तो अपना काम कर दिया और वो निकल लिया, बट आप क्या करते हैं, अपने मूड को ख़राब करके अपने लाइफ की ब्लेसिंग्स को ब्लॉकेज में क्रिएट करते हैं। लाइक आप, आप एक ब्लॉकेज क्रिएट करते हैं जिससे आपकी लाइफ की ब्यूटीफुल ब्लेसिंग्स भी आप तक नहीं पहुंच पाती है। तो आज से हमको क्या करना है, हमारे लाइफ में सबसे पहला इंसान अगर वो नहीं होता तो हम नहीं होते, हमारे माँ बाप होते हैं। हमें उनकी, उन्हीं की सिर्फ बातों से दुखी होना है और कोई ये राइट नहीं रखता हमारी लाइफ में। दूसरी चीज़, अगर वो इंसान नहीं, अगर दूसरा इंसान जो हमारी लाइफ में नहीं होता तो हमारी लाइफ नहीं होती, वो हम खुद है। अगर हम नहीं होते तो क्या हमारी लाइफ हो पाती, हमारे लाइफ के वो लोग हो पाते जो आज हमारे लाइफ में है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि हम खुद की खुशी का ध्यान रखें, खुद की बॉडी का ध्यान रखें, खुद के लुक्स का ध्यान रखें। तो मुझे जो भी पता था मैंने आप लोगों को बताया अकॉर्डिंग मूड के बारे में, ये मूड हमारी लाइफ को कैसे इम्पैक्ट करता है। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर बताइए। इससे क्या होता है ना कि मुझे पता चलेगा कि मुझे आगे क्या वीडियोस बनाने हैं आपके रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर कुछ अच्छा है तो वो भी बताइए और कुछ बुरा लगा है तो वो भी बताइए, ताकि मैं अपने आप को इम्प्रूव कर पाऊँ। लव यू ऑल। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, क्योंकि लाइफ ना बहुत ब्यूटीफुल है, बस देखने की देरी है कि इसमें क्या ब्यूटी है। लाइफ में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, अगर हम चाहें ना तो हम सब कुछ कर सकते हैं। Love you all.